I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find.
Hello guys, welcome back to the channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Windows 11 के बारे में। तो जैसे कि आपको पता है Windows 11 जो है वो आ गया है। जिस टाइम मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आज का डेट जो है वो 25 जून है, 25 जून, और 24 जून को Windows 11 जो है वो लॉन्च करने वाले थे। हालांकि इसके पहले जो है हम लोग को काफ़ी सारे लीक्स एंड र्यूमर्स मिल गए थे। ऑल्सो एक फाइल मिली थी जो कि लीक्ड था Windows 11, बहुत सारे लोगों ने डाउनलोड की होगी, पर एक्चुअल में जो है Windows ने अभी लॉन्च किया हुआ है और ये जो है साल के एंड तक आपको डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा। मतलब सितंबर, अक्टूबर या नवंबर, दिसंबर के आसपास जो है वो ये आपको डाउनलोड करने के लिए मिलने वाला है। उन लोगों ने कुछ सिस्टम रिक्वायरमेंट्स भी बताए हुए हैं और क्या-क्या फीचर्स जो है इसके अंदर आपको मिलने वाले हैं एक्चुअल में, ये सारे डिस्कस जो है वो कल के इवेंट में हुआ था। मतलब 24 जून 2021 को इवेंट उन लोगों ने रखा था। आज के इस वीडियो में उसी के बारे में बात करेंगे, जानेंगे Windows 11 के क्या-क्या फीचर्स है, क्या-क्या चेंजेस हुए हैं Windows 10 से Windows 11 में। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं गंवाते और फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे कि गाइज मैंने आपको बताया कि आज हम लोग Windows 11 के बारे में बात करने वाले हैं। तो अगर आपने MKBHD का वीडियो देखा होगा, मैंने देखा है उसका वीडियो, तो उसके अंदर उसने भी ये चीज़ मेंशन किया था, वो आपको मैं बताना चाहता हूँ। Windows जो है उन्होंने पहले Windows XP लाया था जो कि अच्छा था OS, फिर बाद में Windows Vista लाया था, बराबर नहीं था, अच्छा OS नहीं था। हालांकि मेरे पास भी Windows Vista वाला लैपटॉप है जो मैंने अपने कॉलेज के टाइम में लिया था और अभी भी है। अभी उसका बैटरी सही से नहीं चल रहा है, इसके लिए नहीं यूज़ कर रहा हूँ। डेल का लैपटॉप था तो उसमें Windows Vista था और मेरे को तभी इतना नॉलेज नहीं था, तो इसकी वजह से मैंने जो भी हो लैपटॉप वो ले लिया था। काम करना था मेरे को फटाफट, कॉलेज के प्रोजेक्ट्स थे इसकी वजह से। तो Windows XP जो है वो सही था, फिर Windows Vista सही नहीं था, मतलब not good. फिर Windows 7 आया, Windows 7 अच्छा था, फिर Windows 8 आया, Windows 8 जो था वो अच्छा नहीं था, फिर बाद में Windows 10 आया, वो अच्छा है। तो मतलब Windows 11 जो रहने वाला है वो मतलब मैं अभी तो कमेंट नहीं करना चाहूँगा इसके ऊपर, क्योंकि अभी तो इनिशियल स्टेज है, अभी तक किसी ने लीक्स वाले डाउनलोड किए, पर ऑफिशियली जो वेबसाइट से आता है वो किसी ने डाउनलोड किया नहीं है या फिर अपग्रेड किसी ने अभी तक किया नहीं है, तो इसकी वजह से उसके बारे में नहीं बात करूंगा। पर ये जो है ये Windows का पिछले साल से ट्रेंड जो है वो चलते आ रहा है। मतलब एक OS जो लाते हैं वो अच्छा रहता है, उसके बाद में जो भी लाते हैं वो बुरा रहता है। तो ऐसे अच्छा बुरा अच्छा बुरा ऐसे होते रहते हैं। तो क्या ये Windows 10 तो अच्छा था तो 11 जो है वो बुरा होने वाला है, वो तो आने वाले समय में पता चल जाएगा। पर फिलहाल के लिए हम लोग देखते हैं क्या क्या चेंजेस, क्या क्या यूज़र इंटरफेस में चेंजेस आपको देखने को मिलने वाले हैं। तो चलिए मैं थोड़े थोड़े आपको बी रोल्स भी दिखा देता हूँ क्या क्या चेंजेस आपको दिखाई देने वाले हैं। तो सबसे पहला जो चेंज है वो यूज़र इंटरफेस में चेंज आपको दिखाई देगा।
आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर एकदम फ्रॉस्टेड ग्लास डिज़ाइन दिखाई दे रहा होगा। फिर जो एजेस है सारे जो भी विंडोज़ ओपन हो रहे हैं उसके राउंडेड एजेस कॉर्नर्स पे आपको दिखाई दे रहे होंगे। फिर Start Button आप देख सकते हो वो जो है वो पहले लेफ्ट साइड में था, वो अभी सेंटर में दिखाई दे रहा है। हालांकि इसके अंदर ऐसा ऑप्शन है कि वो जो सेंटर में Start Button है उसको आप मूव करके लेफ्ट साइड में भी लेके जा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको अभी दिखाई दे रहे हैं। फिर बाद में अगर आप देखोगे Start Button पे जब आप क्लिक करोगे तो आपको ऊपर जो है वो रिसेंट ऐप जो ओपन किए हुए हैं वो सारे लिस्ट आपको दिखाई देंगे और उसके ऊपर अदर ऐप्स जो है वो दिखाई दे रहे हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ ये थोड़ा सा कॉम्बिनेशन किया हुआ है जो उन लोग के टैबलेट्स वगैरह है, टच वाले जो है मोबाइल डिवाइसेस वगैरह बोल सकते हैं उनको, और डेस्कटॉप को थोड़ा इंटीग्रेट करने का काम किया हुआ है। जैसे एप्पल हमेशा करता है, इंटीग्रेट करता है सारी चीज़ें, एक इकोसिस्टम बनाना चाहता है, वही सेम चीज़ इसके अंदर करने की कोशिश इन लोगों ने की है। अभी आगे देखेंगे जब भी मतलब ये एक्चुअल में लोगों को यूज़ करने मिलेगा तभी क्या-क्या चीज़ें, क्या-क्या फॉल्ट जो है वो अपने को देखने को मिलते हैं। अभी अगर देखोगे तो ये सारी चीज़ें अपने को देखने मिल रही है। प्लस Cloud पे ज़्यादा फोकस किया हुआ है। जब इन लोग का इवेंट था तो इन लोग ने दिखाया था कि तो फाइल आप ओपन कर रहे हो आपके कोई भी विंडोज़ के डिवाइसेस पे, वो दूसरे कोई भी विंडोज़ के डिवाइस में वहीं से ओपन हो जाएगी। जैसे उन लोग ने एग्जांपल दिया था माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस में अगर आप कुछ काम कर रहे हो, वर्ड हो गया, एक्सेल हो गया, कुछ भी काम कर रहे हो, तो डेस्कटॉप पे मान लो आप काम कर रहे हो या मोबाइल पे काम कर रहे हो तो मोबाइल से डेस्कटॉप पे जाओगे तो वहीं से खुलेगा, या फिर डेस्कटॉप से मोबाइल पे जाओगे या टैबलेट पे जाओगे तो वहीं पे ओपन होगा। मतलब जहाँ पे आपने वो फाइल छोड़ा था वहीं से स्टार्ट होने वाला है, ऐसे उन लोगों ने डेमोन्स्ट्रेट किया था। ऑल्सो अगर आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो तो वहाँ पे थीम्स वगैरह अलग-अलग इन लोगों ने लाए हैं, थीम्स के साथ अलग-अलग उसके डार्क मोड वगैरह ऐसे बहुत सारी चीज़ें आप देख सकते हो दिखाई दे रहे हैं। फिर एक अच्छा चीज़ इन लोगों ने किया हुआ है वो है Snap Layouts. स्नैप लेआउट मतलब मल्टीटास्किंग के लिए, जैसे हम लोग कंटेंट क्रिएटर्स है या फिर कोई भी ऐसे जो मल्टीपल चीज़ें मल्टीपल विंडो ओपन करके काम करना पड़ता है, ये लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जैसे अभी आप अगर मल्टीपल विंडो काम करना चाहते हो तो आपको ईच एंड एवरी विंडो को मैन्युअली जो है उसको एडजस्ट करना पड़ता है, पर ये फीचर की वजह से क्या होगा, ये आपके सामने सारे लेआउट्स है तो उस पर सिर्फ आपको क्लिक करना है, जो भी लेआउट आपको पसंद है उस पर क्लिक करोगे, हर एक विंडो आप उसके अंदर ओपन कर पाओगे। तीन करोगे, पाँच करोगे, चार करोगे, आपके हिसाब से आप इसमें सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा चीज़ यहाँ पे मल्टीटास्किंग के लिए किया हुआ है। ऑल्सो इसके अंदर इन लोगों ने वर्चुअल मल्टीपल डेस्कटॉप जो है वो ऐड किया हुआ है, मतलब एक ही सिस्टम से आप मल्टीपल डेस्कटॉप जो है वो अच्छी तरीके से हैंडल कर पाओगे। फिर और एक चीज़ इन लोगों ने लाया हुआ है जो कि है ऐप्स का ग्रुपिंग करना, मतलब जो भी सिमिलर ऐप्स है उसको टास्क बार में ये ग्रुप कर देता है ताकि आपका टास्क बार ज़्यादा फिल्ड ना हो, आपको भी आसानी लगेगी उसको हैंडल करने के लिए। नेक्स्ट बात करेंगे, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि Cloud पे ज़्यादा फोकस किया हुआ है कि जहाँ पे आप कुछ भी फाइल ओपन करके छोड़ देते हो तो वो दूसरे डिवाइस पे जो है वो ओपन हो जाती है। वही सेम चीज़ किया हुआ है, जैसे लैपटॉप पे आप मान लो कुछ काम कर रहे हो और आपने वो लैपटॉप को बड़े मॉनिटर से कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है। और आपने मान लो बहुत सारे उसमें टैब्स जो है वो ओपन कर रहे हैं, मतलब मल्टीपल विंडोज़ जो है वो ओपन करके रखे हैं, पर जब आप उसको डिस्कनेक्ट करोगे लैपटॉप से तो वो तो सारा निकल जाएगा। तो बाद में वापस अगर लैपटॉप पे लगा के अगर वो मॉनिटर पे आप काम करोगे तो वो विंडोज़ जो है वो सिमिलरली जैसे आपने ओपन किया है वैसे नहीं दिखेंगे। तो वो इन लोग ने किया हुआ है कि मेमोरी में वो रख देता है कि जब भी आप डिस्कनेक्ट करके वापस कनेक्ट करते हो तो सेम जैसे आपने पहले ओपन करके रखे थे सारे टैब्स वैसे के वैसे खुलने वाला है। तो ये एक अच्छा चीज़ इन लोग ने यहाँ पे दिया हुआ है। ऑल्सो इन लोग ने जो टैबलेट्स होते हैं उसमें भी यूज़र इंटरफेस को इम्प्रूव कर दिया। आप देख सकते हो मल्टीटास्किंग के लिए भी वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल आप उसको रोटेट करते हो तो भी इंटरफेस है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग और स्मूथ बनाया हुआ है। ऑल्सो इसके अंदर उन लोगों ने वर्चुअल कीबोर्ड जो है डाला हुआ है विथ इमोजी। फिर इसके अंदर गेमर्स के लिए जो है वो भी और चीज़ लाया हुआ है जो कि है ऑटो एच डी आर। तो ये ऑटोमेटिकली गेम्स को डिटेक्ट कर लेता है और वो ऑटो एच डी आर जो है वो उसमें बैकग्राउंड में काम कर लेता है। उन लोगों ने हालांकि लॉन्च इवेंट के टाइम में ये कुछ इमेजेस दिखाए थे, मतलब विथ एच डी आर और विदाउट एच डी आर जो है आपका इमेज क्वालिटी जो है गेम्स का कितना अच्छा दिखाई देता है। दूसरा है डायरेक्ट एक्स ट्वेल्व स्टोरेज सिस्टम है वो भी लाया हुआ है, जिसका मतलब ये है कि एस एस डी में या हार्ड डिस्क में आपका जो डेटा रहता है गेम्स का उसको सी पी यू से कम्युनिकेट करना पड़ता है, सी पी यू से फिर वो जाता है जी पी यू पे, सी पी यू से फिर वो कम्युनिकेट करता है जी पी यू से और फिर आपको डिस्प्ले दिखाता है। डायरेक्ट एक्स ट्वेल्व टेक्नोलॉजी से क्या होगा, वो जो कम्युनिकेशन गैप है वो निकाल देंगे। मतलब क्या होगा, जो डाटा है आपका गेम्स का स्टोरेज या हार्ड डिस्क से डायरेक्टली जो है आप अभी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, सी पी यू से डायरेक्टली वो जी पी यू तक जाएगा, मतलब वो जो कम्युनिकेशन गैप है वो कम होगा और आपका जो गेम है वो फास्ट बूट होगा और बहुत सारे इसमें इंप्रूवमेंट्स आपको देखने मिल सकते हैं। ऑल्सो एक्सबॉक्स गेम पास जो आता है वो इन लोगों ने एक्सबॉक्स ऐप में ही डाल दिया है ताकि आपको अलग से कुछ कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको एक्सबॉक्स ऐप में ही गेम पास का फीचर जो है वो मिल जाएगा। प्लस इसमें टैबलेट्स के लिए कुछ हैप्टिक फीडबैक्स में इंप्रूवमेंट इन लोगों ने बताया हुआ है, वो तो फिजिकली जब यूज़ करेंगे तभी पता चल जाएगा। ऑल्सो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग, अभी इन लोगों ने जो है वो इंटीग्रेटेड टीम्स जो है मतलब माइक्रोसॉफ्ट टीम्स है वो Windows 11 में डाल दिया है। हालांकि देखा जाए तो स्काइप जो है वो भी एक्वायर किया था माइक्रोसॉफ्ट ने, पर वो लोग स्काइप को जो है वो प्रमोट नहीं कर रहे, वो लोग जो है वो टीम्स को प्रमोट कर रहे हैं। पर अभी जो है वो काफ़ी टफ कंपटीशन इन लोग को मिलने वाला है, क्योंकि फ़िलहाल के लिए जूम जैसे ऐप्स, डिस्कॉर्ड्स है, प्लस रिसेंटली अगर आपने मेरा एप्पल का जो iOS 15 वाला वीडियो नहीं देखा रहेगा तो वो जाके देख लेना, उसमें फेस टाइम में कितना सारा इंप्रूवमेंट लाया हुआ है। और फेस टाइम सिर्फ अभी एप्पल के लिए लिमिटेड नहीं है, वो सारे यूज़र्स यूज़ कर सकते हैं, मोबाइल वाले मतलब एंड्रॉयड यूज़र्स, फिर डेस्कटॉप वाले, विंडोज़ यूज़र्स वगैरह सब लोग फेस टाइम जो है यूज़ कर सकते हैं। तो उसके आने के बाद में जो माइक्रोसॉफ्ट टीम्स है उसका कैसे लोग इस्तेमाल करेंगे वो तो बहुत मुश्किल होने वाला है, क्योंकि काफ़ी टफ कंपटीशन इसको मिलने वाला है। पर इन लोगों ने जो है वो इसके अंदर इंक्लूड कर दिया है। फिर उन लोगों ने एक फीचर लाया हुआ है जो कि है वॉइस कमांड का, मतलब जैसे कि गूगल में होता है कि अगर आप कुछ भी बोलते हो तो ऑटोमेटिकली वो जो है वो आपका जो स्पीच है मतलब वॉइस है उसको रिकग्नाइज करके टेक्स्ट में कन्वर्ट करता है। वही सेम चीज़ इसके अंदर इन लोगों ने दिया हुआ है कि आप वॉइस से कुछ भी बोलोगे तो उसका टेक्स्ट में कन्वर्ट होके आपके स्क्रीन पे आ जाएगा, मतलब आपको टाइपिंग करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो अभी बात करते हैं ऐप्स के बारे में। तो इन लोग का ऐसा कहना है कि ऐप्स जो है एंड्रॉयड के वो भी इसके अंदर सपोर्टेड होने वाले हैं। हालांकि अभी भी थोड़े बहुत ऐप है पर वो इनडायरेक्टली सपोर्टेड है, अभी ये थोड़ा सा नेटिवली सपोर्टेड ऐसे कुछ बता रहे हैं। जैसे कि उन लोगों ने बताया हो कि अमेजॉन ऐप स्टोर के साथ में उन लोगों ने टाई अप किया हुआ है। तो अगर आपको एंड्रॉयड फेमस ऐप्स जो है वो आपको विंडोज़ में यूज़ करने हैं तो आपको माइक्रोसॉफ्ट स्टोर से, मतलब जो ऐप स्टोर है माइक्रोसॉफ्ट का, उसके अंदर अमेजॉन स्टोर को डाउनलोड करना है और उसके अंदर से आपको जो एंड्रॉयड के ऐप्स है वो आपको यूज़ करने मिल जाएंगे। जैसे कि अभी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, इन लोग ने टिकटॉक जैसे ऐप्स का एग्जाम्पल दिया हुआ है। हालांकि इंडिया में ये तो नहीं है, ये बैंड है ऐप, पर दूसरे Android Apps जो है वो इसके अंदर उन लोगों ने बताया हुआ कि आपको मिलने वाला है, मतलब अमेजॉन स्टोर से आपको ये ऐप्स जो है वो यूज़ करने मिलने वाले हैं। तो ये भी काफ़ी अच्छा चीज़ लग रहा है। मतलब ऐसे इन शॉर्ट बताया जाए तो ओपन सिस्टम करने की कोशिश की है ताकि सारे ऐप डेवलपर्स जो है वो इनके साथ काम करके इनका जो ओएस है वो ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके, क्योंकि ऐप्स रहेंगे तो लोग ज़्यादा जुड़ेंगे और लोग ज़्यादा जुड़ेंगे तो जो कम्युनिटी है वो बढ़ते रहेगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोग अगर ये यूज़ करते हैं ओएस तो और भी उन लोग उसमें इन्वेस्टमेंट डाल के और भी उसमें डेवलपमेंट ला सकते हैं। न्यू फीचर जो और लाया हुआ है वो है न्यूज़ वाला। रिसेंटली अगर आपने देखा होगा, अगर आपके पास विंडोज़ 10 है तो आप देख सकते हो राइट हैंड साइड कॉर्नर पे उन लोगों ने वेदर जैसा कुछ दिखाई दे रहा होगा, उसके ऊपर आप जब भी माउस लेके जाते हो तो आपको कुछ विजिट्स दिखाई देते हैं, न्यूज़ विजिट्स रहता है, वेदर विजिट्स रहता है। तो वो एआई के थ्रू आपका जैसे यूजेस है, आप जैसे न्यूज़ पढ़ते हो उसके हिसाब से ये बैकग्राउंड में काम करेगा और आपको यहाँ पे रिजल्ट्स दिखाएगा। तो इसमें इन लोग ने जो टैबलेट्स है, जो भी टच डिवाइसेस है उसके अंदर तो आप लेफ्ट स्वाइप करोगे तो एंड्रॉयड में गूगल न्यूज़ वगैरह आते हैं, वो फीड्स आते हैं। वैसे ही सेम चीज़ जो है इसके अंदर भी किया हुआ है। अगर आप लेफ्ट स्वाइप करोगे तो आपको विजिट्स, न्यूज़ वगैरह ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगे। और एक टास्क बार में उन लोगों ने आइकन दिया हुआ है डेस्कटॉप के लिए, वहाँ से आप क्लिक करके ये न्यूज़ वाले फीचर्स को या विजिट्स वाले फीचर को यूज़ कर सकते हैं। हालांकि इसमें और भी डेवलपमेंट होगा, आपके यूजेस के हिसाब से ये जो है वो आपको एनालाइज करेगा, हिसाब से आपको रिकमेंडेड न्यूज़ वगैरह आर्टिकल्स वगैरह सजेस्ट करेगा और इसके अंदर और भी विजिट शायद फ्यूचर में लोग ऐड कर देंगे। तो चलिए लास्ट में हम लोग सिस्टम रिक्वायरमेंट्स देख लेते हैं। तो जैसे कि अभी आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं ये सारे जो सिस्टम रिक्वायरमेंट्स इन लोग ने दिए हुए हैं। Minimum RAM four G B बताया हुआ है और स्टोरेज जो है वो सिक्सटी फोर जी बी का होना चाहिए। बाकी सिस्टम फर्मवेयर, टी पी एम वगैरह के बारे में बताया हुआ है, ग्राफिक कार्ड्स और डिस्प्ले के बारे में बताया हुआ है और इंटरनेट कनेक्टिविटी का रिक्वायरमेंट जो है वो सेटअप के लिए लगने वाला है, वैसे सारी चीज़ें बताए हुए हैं। Compatible with sixty four bit processors, मतलब जो भी प्रोसेसर सिक्सटी फोर बिट के साथ आने वाला है उसके साथ ये कॉम्पेटेबल होने वाला है। और जो प्रोसेसर होने वाला है, मतलब सीपीयू की बात की जा रही है यहाँ पे, वो ऑलमोस्ट टू और मोर कोर्स का होना चाहिए, मतलब ड्यूअल कोर के ऊपर का होना चाहिए, तो ही ये जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उसको सपोर्ट करने वाला है। तो जब ये लॉन्च होगा ऑलमोस्ट ईयर एंड के टाइम में। तो जब भी मैं अपने सिस्टम में इसको इंस्टॉल करूँगा तो उसके बारे में और भी डिटेल में वीडियो लेके आ जाऊँगा। ऑल्सो इन लोगों ने बताया हुआ है कि Windows 10 का कब तक आपको जो है सपोर्ट मिलने वाला है। तो इन लोगों का कहना है कि फोर्टीन अक्टूबर 2025 तक Windows 10 को ये लोग सपोर्ट देने वाले हैं। उसके आगे जो है वो आपको अपडेट्स नहीं मिलेंगे Windows 10 के ऊपर, आपको डेफिनेटली Windows 11 पे शिफ्ट करना पड़ेगा। नहीं तो अगर आप Windows 10 यूज़ भी करते हो 2025 के बाद में भी तो आपको अपडेट्स नहीं मिलेंगे, नॉर्मली आपका Windows जो है वो चलते रहेगा। यही सारी चीज़ें जो है वो आज के इस वीडियो में मेरे को आपको बताना था। आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना कमेंट सेक्शन में। अगर ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कर देना, अगर नहीं पसंद आ रहा है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हो, और अगर पसंद आ रहा है तो अपने सारे फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ इसको शेयर भी करना। और ऐसे टाइप के कंटेंट में अगर आप इंटरेस्ट रखते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। सब्सक्राइब करके बाजू में बेल आइकन रहेगा, उसको क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना, ताकि जब भी ऐसे टाइप के वीडियोस आएंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। ऑल्सो आने वाले समय में जब भी मैं अपग्रेड करूँगा Windows 11 पे, ऑब्वियसली जब ये ऑफिशियली लेके आएंगे तभी मैं इसको अपग्रेड करूँगा, तो उसके बारे में भी डिटेल्स आपको मिलने वाले हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, बाकी मैं मिलता हूँ आपको अगले और एक्साइटिंग वीडियोज़ में। तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।